जीवें शरदह शतम हमारी संस्कृति में सब को सौ वर्ष के स्वस्त जीवन की शुबकामनाई दी जाती हैं हम साथ एप्रियल को विश्व स्वास्त दिवस मनाएंगे आज पुरे विश्व में हेल्थ को लेकर भारतिय चिंतन चाहे वो योग हो या आहिरुवेद इसके प्रती रुझान बढ़ता जा रहा है अभी आपने देखा होगा कि पिछले ही सप्ता कतर में एक योग कारिकम का आयुजर किया गया इसमें 114 देशों के नागरीकों ने हिस्सा लेकर एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया इसी तरह से आयुजर इंडस्ट्री का बाजार भी लगातार बड़ा हो रहा है छे साथ पहले आयुजर से जुड़ी दवाईयों का बाजार 22,000 करोड रुपिय के आसपास का था आज आयुजर मैनुफेक्टरिंग इंडस्ट्री एक लाग 40,000 करोड रुपिय के आसपास पहुँच रही है यानि इस ख्षेत्र में संभावनाय लगातार बढ़ रही है स्टार्ट अप वर्ल में भी आयुजर आकर्षन का विशे बनता जा रहा है साथ क्यों हेल्थ सेक्टर के दूसरे स्टार्ट अप पर तो मैं पहले भी कई बार बात कर चुका हूँ लेकिन इस भार आयुच स्टार्ट अप पर आपसे विशेष तोर पर बात करूंगा एक स्टार्ट अप है कपीवा कि इसके नाम में ही इसका मदलब छीपा है इसमें कब का मतलब है कफ पी का मतलब है पित और बा का मतलब है वा क्या Χará स्टार्ट अप हमारी परंपराओं के मुताबिक हेल्दी इटिंग हैबिट्स पर आधारित है एक और स्टार्ट अप निरोग स्ट्रीट भी है आयुरुवेद हेल्थ केर एको सिस्टिम में एक अनूठा कंसेप्ट है इसका टेक्नोलोजी डिवन प्लेटफॉर्म दुनिया भर के आयुरुवेदा डॉक्टर्स को सीधे लोगों से जोडता है पचास हजार से अधिक प्रेक्टिशनर्स इससे जुड़े हुए है इसी तरह आत्रे इनोवेशन एक हेल्थ केर टेक्नोलोजी स्टार्ट अप है जो ह होलिस्टिक वैलनेस के ख्षितर में काम कर रहा है इक्जोरियल ने नकेवल अस्वगंधा के उप्योग को लेकर जागरुपता फैलाई है बलकि टॉप क्वालिटी प्रोडुक्शन प्रोसेस पर भी बड़ी मात्रा में निवेश किया है क्योर वेदा ने जड़ी भुटिय के आधुनिक शोद और परंपरिक ज्ञान के संगम से होलिस्टिक लाइप के लिए डायेटरी सप्लिमेंट्स का निर्मार किया है साथियों अभी तो मैंने कुछी नाम गिनाये हैं ये लिस्ट बहुत लंबी है ये भारत के युवा उद्यमियों और भारत में बन रही नई संभावनाओं का पती है मेरा हेल्थ सेक्टर के स्टार्ट अपस और विशेशकर आयू स्टार्ट अपसे एक आग्रह भी है आप ऑनलाइन जो भी पॉर्टल बनाते हैं जो भी कंटेंट क्रियेट करते हैं वो सयुक्त राष्ट्र द्वारा मन्यत्रा प्राप्त सभी भाशा में भी बनाने का प्रयास करें दुनिया में बहुत सारे ऐसे देश हैं जा अंग्रेजी ने इतनी बोली जाती हैं और ना ही इतनी समझी जाती हैं ऐसे देशों को भी ध्यान में रखकर अपनी जानकरी का प्रचार प्रसार करें मुझे विश्वास हैं भारत के आयू स्टार झाल